तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं samsung मोबाइल में जो गैलरी होती है उसके कुछ ऐसे हिडन फीचर बताने वाला हूं जो कि बहुत काम के फीचर्स होते हैं। ऐसे हिडन फीचर शायद ही बहुत कम लोगों को पता होंगे। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny और, और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या होगा, जाना होगा अपने मोबाइल की गैलरी में। गैलरी में जाएंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पर मिलेगा पिक्चर वाला ऑप्शन। आप नीचे की तरफ आएंगे तो आप यहाँ देख रहे होंगे जो फोटोज़ हैं ये कभी कभार इतनी बड़ी होती हैं और कभी बहुत छोटी होती है। अगर आप यहाँ पर इसको डबल अपने फिंगर से उसको नीचे की तरफ ट्रैक करते जाएंगे, मतलब नीचे की तरफ कम करेंगे, तो ये फ़ोटोज़ नीचे होती जाएंगी और आप इजीली यहाँ से कोई भी फ़ोटो को फाइंड कर पाएंगे, आपको दिक्कत नहीं होगी। और अगर आप इसको ऊपर की तरफ करेंगे तो ये बड़े होते जाएंगे। आप देख रहे हैं ये बड़े होते जा रहे हैं नॉर्मल, और ये साइज़ के फ़ोटो के साइज़ के हिसाब से एडजस्ट हो जाएगा। आप देखेंगे जहाँ फ़ोटो छोटी है बड़ी है, जो साइज़ एंगल है फ़ोटो का उसके हिसाब से एडजस्ट होता जाएगा, जो कि बहुत क्लासिक है। आप देख रहा होगा यहाँ पर फ़ोटो की जो साइज़ है यहाँ पर बड़ा है तो ये बड़ी आ रही है, और यहाँ पर पोर्ट्रेट है तो पोर्ट्रेट आ रही है, ऑटोमेटिक एडजस्ट होता जाएगा। तो बहुत ही शानदार फीचर है। आप इसको यहाँ से डबल फिंगर से स्वैप अप और स्वैप डाउन करेंगे, सॉरी डबल फिंगर से नीचे की तरफ ड्रैग करेंगे तो ये नीचे छोटी होती जाएगी और ऊपर की तरफ करेंगे तो ये बड़ी होती जाएगी। आप देख सकते हैं दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा फीचर है। उसके बाद अगर आप नीचे की तरफ जाएंगे, एल्बम आपको दिख रहा होगा, एल्बम जाएंगे तो एल्बम में भी आपको ऐसा यहाँ पर दिख रहा होगा, ये अलग-अलग एल्बम ऐसे दिख रही है। अगर आप उसको यहाँ से इसको भी ऐसे करके रखेंगे, डबल फिंगर से नीचे की तरफ माइनस करेंगे तो ये भी नीचे हो जाएंगी। आप देख सकते हैं पूरी आपकी एल्बम नीचे की तरफ आ गई है। और इससे एक फ़ायदा और होगा आपको, जो भी नई लेटेस्ट जो नया होगा, जो नई फ़ोटोज़ या नई वीडियो जिस फोल्डर में आई होगी तो वहाँ पर आपको नीचे की तरफ आपको दिख रहा होगा, साइड की तरफ आपको हाईलाइट करके ये बता रहा है। तो आप इसको भी यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं जैसे ही आप चाहते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो आपको अलग फीचर मिलता है, यहाँ पर आप थ्री डॉट्स में जाएंगे, यहाँ पर आपको मिलता है हाइड और अनहाइड का एल्बम का, मतलब आप किसी कोई भी एल्बम को छुपा सकते हैं कि कोई उसको देख ना सके। तो मैं आपको बता देता हूँ, लाइक लाइक ये रीस, ये आप देख सकते हैं इतने सारे फोल्डर हैं। लाइक मेरा ये एडोब लाइटरूम वाला जो फोल्डर है मैंने इसको कर लिया हाइड, हाइड करने के बाद कर दिया यहाँ से बैक। अब ये मेरा जो फोल्डर है आप देखेंगे यहाँ पर कहीं नहीं दिखेगा क्योंकि यहाँ से हाइड हो चुका है और ये फोल्डर यहाँ कहीं नहीं दिखने वाला है आपको। अगर आपको वापस वो फोल्डर देखना है तो यहाँ जाना होगा थ्री डॉट्स में, थ्री डॉट्स में जाने के जाना होगा आई हाइड और अनहाइड में, एंड इसको करना होगा अनहाइड और बैक आएंगे तो आपको देख सकते हैं यहाँ पर ये मेरा फोल्डर यहाँ पर ही दिखने लगा। तो ये बहुत ही शानदार फीचर है, आप यहाँ से हाइड और अनहाइड कर सकते हैं अपने हिसाब से फोल्डर को, ताकि कोई आपको फोल्डर पर उस फोटोज़ को या वीडियोस को नहीं देख पाए, थोड़ी सिक्योरिटी टाइप की हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों जो काम का फीचर है, अगर आप यहाँ पर आएंगे कोई भी वीडियो को प्ले करते हैं, अगर आप यहाँ पर कोई भी वीडियो को प्ले करते हैं तो आप देखेंगे ये वीडियो प्ले होना चालू हो गई है। प्ले होने के बाद जब आप जैसे ही नोटिफिकेशन को करेंगे, प्ले होते होते अगर नोटिफिकेशन को नीचे की तरफ करेंगे तो आपकी वीडियो पॉज हो जाएगी, और जैसे ही नोटिफिकेशन ऊपर करेंगे तो आपकी वीडियो ऑटोमेटिक डायरेक्ट प्ले हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों अगर आप वीडियो प्ले करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको यहाँ पर कितने सारे ऑप्शन मिलते हैं वीडियो के अंदर। आप ऊपर की तरफ देखेंगे आपको एक ये वाला ऑप्शन मिल रहा है। अगर वीडियो प्ले करते हैं आप उसको क्लिक करेंगे तो ये वहीं से स्क्रीनशॉट ले लेगा उसी पर्टिकुलर फोटोज़ की जिस पे अगर आपने जहाँ पॉज करके रखी होगी वीडियो को, तो जो कि बहुत कमाल का फीचर है। उसके बाद दोस्तों यहाँ नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर जो ऑप्शन मिल रहा है लेफ्ट राइट हैंड साइड पे, आप उस पर ड्रैग करेंगे तो ये इसकी जो साइज़ है वीडियो का वो एडजस्ट होता जाएगा। आप देख रहे होंगे ऊपर लिखा भी आ रहा है आपको, ये एडजस्ट हो रहा है, तो ये इसके थ्रू यहाँ पर एडजस्ट होता जाएगा, अपने हिसाब से एडजस्ट भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर यहाँ पर अगर आपको ये दिख रहा होगा लेफ्ट हैंड साइड, अगर आप इस पर क्लिक कर देंगे तो ये पॉपअप की तरह ऊपर की तरफ आ जाएगा। अभी देखिए जैसे मैंने क्लिक करूँगा तो ये पॉपअप की तरह ऊपर आ गया है। और अब मैं आपको दूसरा भी चलाता रहूँगा और यहाँ पर वीडियो मेरी प्ले होती रहेगी, मैं चाहे बैक आ जाऊँ। तो ये बहुत शानदार फीचर है गैलरी का। आप कोई भी वीडियो ऐसे प्ले कर सकते हैं, इसका साइज़ एडजस्ट कर सकते हैं जैसा आप साइज़ चाहें, और इसको यहाँ से बंद करना हो तो यहाँ से बंद भी कर सकते हैं। तो बहुत कमाल का फीचर है। उसके बाद दोस्तों अगर आप यहाँ पर आएंगे एल्बम में, यहाँ सबसे ऊपर आपको सजेस्ट का जो ऑप्शन मिल रहा है राइट हैंड साइड पे, वहाँ जाएंगे तो वहाँ पर आप देखेंगे जो लास्ट आपने कोई फ़ोटोज़ खींची होंगी तो ये ऑटोमेटिक कोलाज बना के आपको बता देगा। लाइक ये देख रहा होगा मेरा कोलाज बता रहा है, ये मैंने खींची थी। अब जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ मुझे डायरेक्ट सेव के लिए, डाउनलोड के लिए बोल देगा। अगर एडिट करना चाहूँ तो मैं एडिट करके फ़ोटोज़ को एडजस्ट भी कर सकता हूँ। जैसे ही मैं फ़ोटो चाहूँ या उसका एंगल का मैं यहाँ से एडजस्ट कर सकता हूँ, जो कि बहुत प्यारा फीचर दिया गया है। ऑटोमेटिक एडजस्ट भी हो सकता है और आप चाहें तो उसको एडजस्ट करके चेंज भी कर सकते हैं फ़ोटोज़ को और कुछ भी। तो बहुत सारे आपको यहाँ सजेशन मिल जाएंगे आपकी फ़ोटोज़ के हिसाब से। उसके बाद दोस्तों ऊपर की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको मिलेगा योर वीडियोज़ का वीडियो का ऑप्शन। यहाँ पर जाएंगे तो सारी वीडियोज़ दिख जाएंगी जितने आपके मोबाइल में वीडियोज़ है। उसके बाद यहाँ फेवरेट पे जो भी अगर आपने फ़ोटो या वीडियो फेवरेट करके रखा होगा तो आपको यहाँ पर दिखेगी। कैसे फेवरेट कैसे करते हैं, लाइक आप यहाँ पर कोई भी फ़ोटो या वीडियो पे गए, लाइक ये मेरी फ़ोटो पे गए, यहाँ नीचे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर आपको हर्ट दिख रहा है। अगर आप इस हर्ट पे क्लिक कर देंगे तो ये आपकी फेवरेट में चला गया है। और आप बैक आएंगे, एल्बम में आएंगे, यहाँ फेवरेट में आएंगे तो आप देखेंगे आपकी फ़ोटो यहाँ पर आ चुकी है, वीडियो जो भी आप फेवरेट पे करेंगे यहाँ पर आपको दिख जाएगी। यहाँ रिसेंट के ऑप्शन में जो लास्ट आपने फोटो या वीडियो, अब जैसे अब लास्ट स्क्रीनशॉट लिया था ऑटोमेटिक यहाँ पर आ गया है, जो कि बहुत काम का फीचर है। तो दोस्तों ये कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो कि बहुत काम के थे। और उसके बाद यहाँ पर स्टोरी पे आएंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट स्टोरी डेट के हिसाब से क्रिएट कर लेता है। लाइक ये स्टोरी आपको दिखा रहा होगा, स्टोरी ऑन 25 नवंबर की।
ट्वेंटी फाइव नंबर को जो भी मैंने करा है यहाँ पर स्टोरी में आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो ये बहुत सारी स्टोरीज आपको बाय डिफ़ॉल्ट क्रिएट हो जाती हैं आपकी डेट के हिसाब से, एरिया के हिसाब से, ये भोपाल की, तो ऐसा यहाँ पर एडजस्ट हो जाता है। उसके बाद ये लास्ट फीचर है इस, इसका शेयर्ड का। शेयर्ड वाला जो ऑप्शन है ये सिर्फ samsung टू samsung मोबाइल में वर्क करता है। अगर मान लीजिए मेरे पास samsung का मोबाइल है और मेरे घर में किसी के samsung का मोबाइल है, तो मैं यहाँ पर क्रिएट शेयर एल्बम करूँगा और अपनी कोई भी एल्बम को शेयर कर दूंगा उस पर्टिकुलर कॉन्टैक्ट पे जिसके पास samsung का मोबाइल है, तो वो फ़ोटो को वहाँ पर देख सकता है विदाउट शेयरिंग करे, मतलब विदाउट मैंने अगर डाउनलोड करके नहीं दिया या पेन ड्राइव में डाल के कॉपी करके नहीं दिया, उसके बिना भी वो डायरेक्ट देख सकता है ऑनलाइन शेयर्ड एल्बम के थ्रू। तो जो कि बहुत काम का फीचर है, बट ये samsung टू samsung मोबाइल पे ही चलता है। तो thank you दोस्तों। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई दोस्तों please like share and comment जरूर करें। और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया, Subscribe करना ना भूलें। और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।